दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम देखेंगे कि paynearby से किस प्रकार से ट्रेन का टिकट बुक करते हैं बिल्कुल आसानी के साथ। और साथ ही दोस्तों, इस वीडियो में हम ये भी कवर करेंगे कि क्या चीज़ें आपको खास तौर पे बरतनी है जिससे कि आपको यहाँ पे किसी भी प्रकार का एरर का सामना नहीं करना पड़े। तो चलिए शुरू करते हैं। जैसा कि दोस्तों हमने paynearby को ओपन कर लिया है, इसके बाद स्क्रॉल करेंगे। स्क्रॉल करते हैं, यहाँ पे देख पा रहे हैं ट्रेवल में ट्रेन वाला ऑप्शन। नॉर्मली हम क्या करेंगे, इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करते हैं दोस्तों, यहाँ पे जो देख पा रहे हैं फ्रॉम, यहाँ पे आपको क्लिक करके आप कौन से स्टेशन से और साथ ही यहाँ पे जो देख पा रहे हैं टू वाले सेक्शन में, यानी कि कौन से स्टेशन तक आपको जानी है, उस स्टेशन का नाम आपको यहाँ पे टाइप करके सेलेक्ट कर लेना है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे देख पा रहे हैं डिपार्चर डेट, यानी कि दोस्तों यहाँ पे इस कैलेंडर पे क्लिक करके आप कौन से डेट में यात्रा करना चाहते हैं वो डेट यहाँ पे सिलेक्ट करेंगे। इसके बाद यहाँ पे जो देख पा रहे हैं सर्च ट्रेन, इस पे आपको नॉर्मली क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं दोस्तों, इस रूट से जो भी गाड़ियाँ गुजरती है वो सारी गाड़ियों का लिस्ट यहाँ पे आ जाएगा। तो चूंकि दोस्तों यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ एक ही गाड़ी है जो कि इस रूट से गुजरेगी, तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे चेक अवेलेबिलिटी जो देख पा रहे हैं नॉर्मली हम इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करते हैं दोस्तों, यहाँ पे देख पा रहे हैं टोटल यहाँ पे चार ऑप्शन आपके सामने है। पहला है फर्स्ट एसी का, दूसरा है सेकेंड एसी, साथ ही थर्ड एसी, इसके अलावा स्लीपर का दिया गया है। तो हम क्या करेंगे, नॉर्मली स्लीपर का हमें टिकट चाहिए तो हम नॉर्मली स्लीपर पे क्लिक करेंगे। अब दोस्तों यहाँ पे देख पा रहे हैं 8 जनवरी में टोटल 230 सीटें यहाँ पे अवेलेबल है, तो हम क्या करेंगे, इस पे क्लिक करेंगे। अब दोस्तों क्लिक करते हैं यहाँ पे बोला जा रहा है मोबाइल नंबर डालें, तो जो भी ट्रैवलर हैं उनका मोबाइल नंबर यहाँ पे आपको डाल देना है। साथ ही अगर उनके पास ईमेल आईडी है तो यहाँ पे डालें, अन्यथा इसे आप खाली छोड़ सकते हैं। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे जो देख पा रहे हैं ऐड ट्रैवलर, इस पे क्लिक करके आपको पैसेंजर को यहाँ पे ऐड करना होगा। तो चलिए इस पे क्लिक करते हैं। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे पैसेंजर का नाम लिखेंगे, साथ ही उनका जेंडर यहाँ पे सिलेक्ट करना है। इसके बाद उनका क्या उम्र है, वो टोटल 20 साल, 25 साल, 30 साल, वो चीज़ें यहाँ पे आपको नॉर्मली लिखना है। इसके बाद नॉर्मली इंडिया सेलेक्ट रहेगा। इसके बाद सबमिट पे क्लिक कर देना है। तो जैसा कि दोस्तों यहाँ पे हमने ट्रैवलर को ऐड कर लिया है, यानी कि पैसेंजर को, जैसा कि यहाँ पे आप देख पा रहे हैं। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पे देख पा रहे हैं ऐड बोर्डिंग पॉइंट, तो यहाँ पे दोस्तों अगर आप बोर्डिंग पॉइंट डालना चाहते हैं तो यहाँ पे आप डालिए, अन्यथा इसे आप खाली छोड़ सकते हैं। इसके बाद दोस्तों ऑटो अपग्रेडेशन पे यहाँ पे आपको क्लिक नहीं करनी है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे देख पा रहे हैं नन सेलेक्ट है बर्थ प्रीफरेंस में, तो यहाँ पे आपको कुछ भी नहीं करनी है, नन पे ही क्लिक रहने दीजिए। इसके बाद स्क्रॉल करेंगे। साथ ही दोस्तों यहाँ पे देख पा रहे हैं बोला जा रहा है इंश्योरेंस करने के लिए, तो नॉर्मली आप इंश्योरेंस पे क्लिक कर लें, क्योंकि दोस्तों यहाँ पे आप देख पा रहे हैं यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ 0.35 पैसे ही यहाँ पे इंश्योरेंस का लग रहा है, तो नॉर्मली यस जरूर कर लें। इसके बाद प्रोसीड पे क्लिक करेंगे। अब दोस्तों आपके सामने रिव्यू बुकिंग का डैशबोर्ड उभर के आएगा। यहाँ पे आपको सारा डाटा टैली कर लेना है कि जो भी डिटेल्स आपने डाला है क्या वो सही है या नहीं। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे देख पा रहे हैं टोटल यहाँ पे 600 टिकट का फेयर है और साथ ही यहाँ पे 17.70 पैसा यहाँ पे IRCTC का कन्वीनियंस चार्ज है। और साथ ही यहाँ पे जो एजेंट है, यानी कि जैसे आप रिटेलर हैं तो आपका चार्ज यहाँ पे 20 रुपया ऐड कर दिया गया है। साथ ही यहाँ पे पेमेंट गेटवे का जो चार्ज है वो चार रुपया पचास पैसा यहाँ पे लिया जा रहा है। तो इसके बाद क्या करेंगे, डिक्लेरेशन को एक्सेप्ट करेंगे और यहाँ से पे नाउ पे क्लिक करेंगे। पे नाउ पे क्लिक करते ही यहाँ पे देख पा रहे हैं बोला जा रहा है पासवर्ड डाले, तो यहाँ पे आपको पासवर्ड डालना होगा। जो भी आपने रजिस्ट्रेशन करने वक्त यानी कि paynearby में जब आप IRCTC का रजिस्ट्रेशन किए थे तो उस समय IRCTC का जो भी पासवर्ड आपने डाला था वो पासवर्ड आपको यहाँ पे डालना पड़ेगा। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पे जो भी आपका रजिस्टर्ड मोबाइल या फिर ईमेल आईडी है उस पर एक ओटीपी गया है, तो वो ओटीपी आपको यहाँ पे डालना होगा, जो कि आपका IRCTC registration करने वक्त जो भी आपने मोबाइल नंबर या फिर ईमेल आईडी आपने डाला होगा उस पर यहाँ पे ओटीपी भेजा जाता है। तो चलिए हम दोनों डाटा को यहाँ पे फिल कर लेते हैं। इसके बाद डिक्लेरेशन को एक्सेप्ट करेंगे और सबमिट पे क्लिक करेंगे। तो जैसा कि डाटा को हमने डाल लिया है, सबमिट पे क्लिक कर दिया है। इसके बाद हम थोड़ा इंतजार करेंगे। तो यहाँ पे जैसा कि देख पा रहे हैं कंफर्मेशन मिल रहा है, यहाँ पे अपडेट हो रहा है, थोड़ा आपको इंतजार करना है। जैसा कि आप देख पा रहे हैं सक्सेसफुल हो चुका है, बोला जा रहा है train ticket booking सक्सेसफुली। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पे देख पा रहे हैं पीएनआर नंबर भी यहाँ पे मिल चुका है। अब दोस्तों यहाँ से हम क्या करेंगे, नॉर्मली गो होम पे क्लिक करेंगे। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे जो देख पा रहे हैं माई रिपोर्ट, इस पे आपको क्लिक करना है। साथ ही इसे हम स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पे देख पा रहे हैं ट्रेन मैनेज बुकिंग, इस पे नॉर्मली आपको क्लिक करना है। क्लिक करते हैं जो भी टिकट आपने बुक किया है वो हिस्ट्री यहाँ पे आपको शो करेंगी। नॉर्मली यहाँ पे जो देख पा रहे हैं मोर, इस पे आपको क्लिक करना है। इसके बाद इसे हम स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पे देख पा रहे हैं नीचे में व्यू टिकट्स, इस पे जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो आपका जो टिकट है वो डाउनलोड हो जाएगा। तो चलिए इस पे क्लिक करते हैं। तो जैसा कि दोस्तों यहाँ पे आप देख पा रहे हैं फाइनली टिकट यहाँ पे बुक हो चुका है। इसके अलावा दोस्तों एक चीज़ और बताना चाहूँगा, अगर मान लीजिए आप टिकट बुक कर रहे हैं तो यहाँ पे टिकट बुक करने वक्त आपने जो लास्ट टाइम में पासवर्ड डाला था, यहाँ पे आपको ध्यान रखना है कि तीन बार से ज़्यादा यहाँ पे आपको पासवर्ड डाल करके अटैम्प्ट नहीं करनी है, नहीं तो यहाँ पे आपका पेमेंट फंस जाएगा। और ये पेमेंट लगभग लगभग यहाँ पे दो से तीन घंटे के बाद आपको रिटर्न किया जाएगा। तो इस बात का खास ध्यान रखिए। यहाँ पे जो भी आप पासवर्ड और ओटीपी डालेंगे वो बिल्कुल एकदम परफेक्ट सा यहाँ पे आपको डालना है।